हाय फ्रेंड्स, मैं हूं प्रदीप और आज लेकर के आए हैं डायनाटेक का एच पी सात हज़ार एम्पलीफायर लेकर के। और इस एम्पलीफायर के बारे में इसका क्या स्पेसिफिकेशन होगा और इस एम्पलीफायर का क्या प्राइस होगा और कितना आउटपुट निकाल के देता है यह एम्पलीफायर और कितना बेस और टॉप चला सकते हैं, इस वीडियो में बताएंगे। और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। लीजिए फ्रेंड्स, देख सकते हैं इस एम्पलीफायर का DynaTech Hp 7000 यहाँ मेंशन किया हुआ है, देख सकते हैं इस एम्पलीफायर में। और इस एम्पलीफायर में आपको चैनल वन चैनल टू के लिए दो वॉल्यूम आपको देखने के लिए मिलेगा इस एम्पलीफायर में। और साइड में आप देख सकते हैं ऑन ऑफ स्विच दिया गया है इस एम्पलीफायर में। और बीच में आप देख सकते हैं इस एम्पलीफायर का इंडिकेटर, क्लिप, सिग्नल और प्रोटेक्शन के लिए यहाँ दिया गया है। और इस एम्पलीफायर का दो हैंडल आगे की ओर दिया गया है और एयर के लिए दो जाली इसमें दिया गया है। आइए फ्रेंड्स आपको लिए चलते हैं बैक लुक में और आपको इनपुट सेक्शन में आपको दिखाते हैं। देख सकते हैं एक्सएलआर जैक दिया गया है मेल फीमेल के लिए और इसमें आप एक दूसरे एम्पलीफायर से कनेक्ट करने के लिए भी दिया गया है। और इसमें आउटपुट सेक्शन में आपको स्पोकन और टर्मिनल के द्वारा आप इसे ऑपरेट कर सकते हैं इस एम्पलीफायर को। और इसमें क्रॉसओवर सेक्शन में आप देख सकते हैं अपने अनुसार स्टीरियो, पैरेलल और ब्रिज के लिए दिया गया है। और इसमें एसी केबल आप देख सकते हैं इस एम्पलीफायर में और दो फैन आपको देखने के लिए मिलेगा पीछे की ओर। तो लीजिए फ्रेंड्स इस एम्पलीफायर का चलिए आपको स्पेसिफिकेशन आपको दिखा देते हैं कितना आउटपुट निकाल के देता है। तो एट ओम्स में आपको पंद्रह सौ वाट पर चैनल आपको यह एम्पलीफायर निकाल के देता है। और फोर ओम्स में देख सकते हैं इस एम्पलीफायर में आपको तेईस सौ वाट निकाल के देता है। और टू ओम्स में आपको छत्तीस सौ वाट निकाल के देता है पर चैनल फ्रेंड्स, देख सकते हैं। इस एम्पलीफायर में आपको ब्रिज मोड में देखने के लिए मिलेगा इसका आउटपुट एट ओम्स में पैंतालीस सौ वाट निकाल के देता है यह एम्पलीफायर। और ब्रिज मोड फोर ओम्स में आपको बहत्तर सौ वाट निकाल के देता है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। और इस एम्पलीफायर का डंपिंग फैक्टर है तेरह सौ, जो कि काफ़ी अच्छा आपको पंच देखने के लिए मिलेगा इस एम्पलीफायर के द्वारा। तो चलिए फ्रेंड्स आपको लिए चलते हैं, आपको कैसे कनेक्शन करना है इसके बारे में आपको बता देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, देख सकते हैं पंद्रह सौ वाट का एक इसमें अठारह इंची का आप इसमें सबवूफर एक चैनल में पंद्रह सौ वाट और दूसरा चैनल में पंद्रह सौ वाट का इसमें दो बेस आप इसमें आराम से चला सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा पंच आपको देखने के लिए मिलेगा। और फोर ओम्स में आप इसे रन कराना चाहते हैं इस एम्पलीफायर को तो एक चैनल में दो हज़ार वाट और दूसरा चैनल में दो हज़ार वाट डाल के आप इसे चला सकते हैं।
और इसमें आप टू ओम्स में इस एम्पलीफायर को चलाना चाहते हैं तो एक चैनल में दो टॉप 800 प्लस 800, 800 प्लस 800, टोटल 3200 वाट का आप लोड डाल सकते हैं एक चैनल में। और दूसरा चैनल में भी 3200 वाट का आप इसमें लोड डाल के आप आराम से चला सकते हैं। चार टॉप, कोई दिक्कत नहीं आने वाला है इस एम्पलीफायर में। और इस एम्पलीफायर का आपको अप्रॉक्स प्राइस मार्केट में देखने के लिए मिलेगा उनचास हज़ार से बावन हज़ार के बीच में आपको देखने के लिए मिलेगा इस एम्पलीफायर का। और यह वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, नमस्कार।